तो चिल्ड्रन business Environment में हमने डेफिनेशन पढ़ ली थी, फीचर्स पढ़ लिए थे, and we were to start with the reasons why it is important to analyse business environment. तो अगर आप एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन हैं तो आप इसलिए सक्सेसफुल हैं because आप Environment ठीक से समझ चुके हैं। सुना होगा आपने, मम्मी बोलती होंगी बेटा ठंडी का सीजन है, आइसक्रीम मत खाओ। फिर आप मम्मी को ज्ञान देते होंगे, मम्मी जहर ही जहर को काटता है, मम्मी कहेंगे जाओ जहर खा लो, फिर तुमको और जहर दिखाएँगे, देखें तुम कट पाएगी नहीं ठीक से। सीजन चेंज होता है तो मम्मी बोलती होंगी avoid so called other type of food and all that, junk food मत खाओ, या शाम के समय फल मत खाइए। क्यों मम्मी ऐसा बोल रही है? Because she has understood the environment. I repeat, she has understood the environment कि भाई अभी तबीयत खराब हो सकती है। Is that understood? तो वैसे ही एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनने के लिए बच्चों आपको business Environment, अगल बगल का माहौल कैसा चल रहा है, ये समझना बहुत जरूरी है। ओके, तो these points were written I suppose, brief में एक्सप्लेन भी कर दिया था। अब इसका भव्य प्रदर्शन चालू करते हैं। सो, मारुति सुजुकी का नाम आपने सुना होगा चिल्ड्रन, और मैंने आपको बीच बीच में काफी रियल लाइफ एग्जांपल्स दिए हुए हैं। किसी जमाने में मारुति की गाड़ियाँ इंडिया में सो कॉल्ड कैटेगराइज्ड किस कैटेगरी में होती थी बच्चों? चीप। चीप बोलने के तरीके से आप समझ गए होंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। लो प्राइस अलग चीज होता है और चीप अलग चीज होता है। इतनी घटिया इसमें प्लास्टिक लगी है। एक मैं वीडियो देख रहा था यूट्यूब पे रिपेयर सेंटर का, ब्रोटोमोटिव का, देखा करिए अगर आपको ऑटोमोबाइल में इंटरेस्ट है तो। ये वीडियो उन्होंने स्पॉन्सर नहीं किया, मेरा अपना स्पॉन्सर्ड है ये। तो उन्होंने एक रिवेट लगाई बॉनेट में चल रहे हैं, और दूसरी तरफ से लोहे की जो चादर होती है बॉनेट की, वो उखड़ गई। एकदम समझ लीजिए पापड़ी टाइप प्लेट वो लोग लगाते हैं, तभी गाड़ी सस्ती बनेगी। वेरएज टाटा की कार्स महँगी क्यों है, टोयोटा महँगा क्यों है? Because they use good quality of steel in their cars children. समझ में आई बात या बिल्कुल भी नहीं आई बात? पक्का? तो मारुति ने देखा कि भाई अगर हमें कार का लीडर बनना है तो India, as I always say, is what children? It's a price driven market. सस्ता होगा तो लोग खरीदेंगे, महँगा नहीं खरीदेंगे। पर्सनल एग्जाम्पल दे रहा हूँ बच्चों, जूम जब लॉन्च हुआ स्टार्टिंग में सिर्फ और सिर्फ डॉलर, येन और यूरो में इसकी बिलिंग होती थी। आप इंडियन रूपी में इसको नहीं परचेज कर सकते थे। अगर आपको इंडियन रूपी में खरीदना था तो किसी इंडियन एजेंसीज को आप कॉन्टैक्ट करें, they will take rupees, converted into dollar, 20% profit margin लेते थे और आपको जूम का प्लान बेचते थे। जूम ने नोटिस किया हमारा 40 मिनट्स का प्लान तो बहुत लिया जा रहा है इंडिया में, जो फ्री वाला है, और लोग खरीद नहीं रहे हैं इसको। प्रॉब्लम क्या है? पहली प्रॉब्लम आई कि हमारी प्राइसिंग रुपी में नहीं है। तो इन्होंने क्या किया बच्चों, प्राइसिंग को रुपी में कर दिया। जितना डॉलर में लेते थे उतना ही रुपी में कन्वर्ट किया, तो तेरह हजार दो सौ रुपए का एनुअल प्लान आया। उसके बावजूद भी इन्होंने देखा कि बहुत ज्यादा सेल्स में ग्रोथ नहीं हो रही है। तो अब इनको ज्ञान आया कि सौरभ सर ठीक बोल रहे थे, India is a price driven market. तो इन्होंने अपना प्लान सस्ता किया और बोला per month plan is available at 439, जिसमें 100 so called people can connect. अब शायद वो लिमिट भी इन्होंने हटा दी इसके ऊपर से। और अगर आप पूरे साल भर का पेमेंट एक साथ करते हैं तो हम आपको वन मंथ का डिस्काउंट भी दे देंगे। जूम के सब्सक्राइबर्स दनादन बढ़ने लग गए। तो इन्होंने इस चीज को सबसे पहले आइडेंटिफाई किया और माइक्रोसॉफ्ट, वेबएक्स ये सब आज तक कर ही नहीं पाए या करना चाहा नहीं उन्होंने। That's why so called first mover advantage Zoom को मिला। और इंडिया में क्या वर्ल्ड वाइड जितना जूम फेमस है उतना कोई फेमस है भी नहीं। तो आपको कभी भी अगर मार्केट में ग्रो करना है चिल्ड्रन, तो you need to have what is called as a first mover advantage. किसी भी चीज को सबसे पहले अगर आपने अडॉप्ट कर लिया तो, तो आपको कस्टमर मिलेगा, वरना ठेंगा आपको कस्टमर मिलेगा। Is that understood? Burgers India में कितने सालों से बिक रहे हैं, but when McDonald came to India कितने रुपए में बर्गर बेचना चालू किया था पता है? बीस रुपए में। सॉफ्टी कितने की थी चिल्ड्रन? सात रुपए की। लोग कहेंगे सर प्रिमिटिव एज की बात कर रहे हैं क्या? मैं प्रिमिटिव एज की बात नहीं कर रहा बच्चों, 2006 से लेके लगभग 2010 तक इनका यही प्राइस था। उसके बाद बढ़ते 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 बढ़ते, और मैक आलू टिक्की और मैक चिकन दोनों इतने मिलता था। तो अब मैक चिकन तो 89 का हो गया शायद, और मैक आलू टिक्की जो है वो 49 52 का आजकल बिक रहा है। तो मैकडोनल्ड ने आइडेंटिफाई किया कि भाई इंडिया में लोगों को बर्गर तो अच्छा लगता है, बट पैसे नहीं है महँगा बर्गर खरीदने की। नॉर्मल कैफेटेरियाज क्या करते थे उस जमाने में, फिफ्टी रुपी का बर्गर देते थे, बर्गर के साथ थोड़े से फ्रेंच फ्राइज देते थे और आलू की पीठी देते थे, ये भी खाओ साथ में। मैकडोनल्ड ने सोचा लोग तो बर्गर खाने आते हैं ना, फ्रेंच फ्राइज को तो कोई नोटिस करेगा ही नहीं, तो फ्रेंच फ्राइज छोड़ दो, कॉस्ट कम हो जाएगी। आलू का वो पीठी देते थे उसको भी छोड़ दो, बर्गर की कॉस्ट कितनी है, आठ रुपए, बेचो बीस रुपए में। मैं आपको इलाहाबाद का लाइव एग्जाम्पल दे रहा हूं, बड़े बड़े स्टोर्स यहाँ पे थे, पैराडाइज एंड ऑल चल रहे हैं, पचास रुपए का बर्गर इन्होंने भी बीस का बेचना स्टार्ट कर दिया with the name of economy burger. But भाई जितना मैकडोनल्ड्स को सो कॉल्ड रेप्यूटेशन का शेयर मार्केट में मिला उतना दूसरे को नहीं मिल पाया। तो कुछ भी आपको जीवन में अच्छा करना है, you have to become a first mover in that. जितनी जल्दी आइडेंटिफाई कर लेंगे अपने कॉम्पिटिटर्स को, अपनी अपॉर्चुनिटीज को बच्चों, ग्रोथ उतनी ज्यादा। तो बजाज वालों ने इस चीज को पहले आइडेंटिफाई कर लिया कि इंडिया में आने वाले टाइम में fuel prices will go up, scooters का उतना माइलेज है नहीं, तो using scooters would be very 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 expensive. That's why they switched to what children?
मोटरसाइकिल्स। और रिसेंटली डीजल कार्स को टोयोटा, मारुति इन सबने बनाना क्यों बंद कर दिया था? Because they were thinking कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ईवीज को काफी प्रमोट करेगी, बट उसके बाद थोड़ा सा इनका रिसर्च गड़बड़ा गया, ईवीज की इनको उतनी एक्सपेक्टेड सेल मिल नहीं पाई और मारुति और टोयोटा ने कोलैबोरेट किया। टोयोटा ने कहा कि भाई सस्ती छोटी गाड़ी हम नहीं बनाएँगे मिस्टर मारुति, आपसे ले लेंगे, और महँगी गाड़ी आप मत बनाओ, हमसे ले लो। तो आप अपने रिसोर्सेस मारुति वाले सस्ती गाड़ी पे लगाओ, हम अपने रिसोर्सेस महँगी गाड़ी पे, और मार्केट को कैप्चर करते हैं। और एच टू इंजन की तो मैंने आपको बात बताई थी, हाइड्रोजन इंजन, तो हम ईवीज पे ज्यादा ध्यान नहीं देंगे, हम ज्यादा ध्यान किस पे देंगे? हाइब्रिड पे। क्योंकि मारुति ने सोचा let's see Tata का ईवी मार्केट क्या है, होंडा का ईवी मार्केट क्या है, नजर आया कि कोई खास काम इंडिया में हो नहीं पा रहा, क्योंकि EVs are very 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 expensive in India children. और मैंने आपको बताया इंडिया किस तरह का बाजार है, प्राइस ड्रिवन मार्केट है। इंसान को बैलगाड़ी भी मिल जाए ना फोकट की, वो उसी खरीदेगा। ये तो इज्जत की बात है ना, लोग ई रिक्शे में बहुत खुश हैं यहाँ पे कि चलो एक ई रिक्शा खरीद लें, पाँच छह लोग तो आराम से बैठ जाएँगे। Is that clear? और डिनर वगैरह भी ई रिक्शे में हो सकता है चलते चलते, थोड़ा एलईडी लाइट वगैरह लगा लो, बाजा भी लगा लो, पर थोड़ा इज्जत का फालूदा है। नहीं तो मैंने तो बोला था अपनी फैमिली को 2008 में नैनो खरीद लेते हैं, एकदम मंगल पांडे बन गए सबके सब, बगावत कर गए, हम नहीं बैठेंगे आपकी नैनो में। तो फिर मैंने दिल में पत्थर रख के ऑल्टो खरीदी, चार पाँच आठ साल ऑल्टो चले, कह रहे हैं ये पुरानी हो गई इसको बेच दो। मैंने कहा thank God मेरे को पुराना नहीं बोल रहे हैं, नहीं तो मेरे को भी कहीं एक्सचेंज ऑफर में बेचा है जाके। समझ में आ गया। फॉर्च्यूनर तो तब लूँगा जब बच्चे टाइम पे फीस देंगे। चलिए, तो ये बात समझ में आ गई बच्चों। तो मारुति ने इसको आइडेंटिफाई किया कि भाई ईवीज बड़ी महँगी और हिंदुस्तानी कस्टमर इसको खरीदना बिल्कुल भी नहीं चाह रहा है। तो in that case they switch to hybrid cars. What hybrid? तो आपकी कार एक पर्टिकुलर स्पीड से जब ऊपर जाएगी बच्चों, तो वो ऑटोमेटिकली पेट्रोल का सप्लाई नहीं लेगी, बैटरी से करंट लेगी और इंजन उससे चलेगा, तो माइलेज ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। समझ गए इस बात को? पक्का? एनी क्वेरीज? चलिए, अच्छा लिखा नहीं, चलिए लिख लीजिए, लिख लीजिए ये सबने। चलिए, assists in image building. People must have heard the name of Mr. Gautam Adani. सुना है ना? ये नाम कुछ वर्षों में बड़ा फेमस हुआ है, पहले इतना फेमस नहीं था। पहले तो सो कॉल्ड मुकेश अंबानी जी का नाम ही बड़ा फेमस था। चलो अगर मैं रिलायंस जियो की बात करूँ, इनका जो फोर जी वोल्टे नेटवर्क है, सर ये वोल्टे क्या होता है? Voice over long term evolution. Sir what is this nuisance? Airtel के पास बच्चों फोर जी टेक्निक है, इनके पास फोर जी नहीं है, इनके पास वोल्टे है। सर फर्क क्या होता है? You can say This is a copper wire and this is an aluminium wire. Current दोनों से पास होगा, एल्यूमिनियम सस्ता है और कॉपर महँगा है। तो कॉपर नेटवर्क पे स्पीड कैसी भी मिले बात तो हो ही जाएगी, एल्यूमिनियम नेटवर्क पे भी बात हो ही जाएगी। इसलिए रिलायंस का जियो सस्ता था और एयरटेल का फोर जी बहुत महँगा था। अगर आप बच्चों आज रिलायंस का जियो सिम लेने गए पहले दिन डे वन, तो आप तो नहीं जानते कंपनी कैसी है, बट आप ये जरूर जानते हैं it is managed by, owned by Mukesh Ambani. इनका रिलायंस पेट्रोलियम अच्छा है, इनका विमल सूटिंग्स एंड शर्टिंग्स रिलायंस का जो कपड़ा है वो बड़ा अच्छा है, रिलायंस के और दस बिजनेसेस बहुत अच्छे हैं, तो डेफिनेटली जियो भी अच्छा ही होगा। Is that understood? तो if you have a great reputation for brands like IIM, NIFT, NLSIU, National Law School of Indian University, अगर ये आज तक एमबीए के प्रोग्राम्स चला रहे थे बच्चों और रिसेंटली इन्होंने फाइव ईयर इंटीग्रेटेड कोर्स चालू कर दिया, तो अगर इनका ब्रांड एमबीए में अच्छा है तो डेफिनेटली इनका ब्रांड फाइव ईयर इंटीग्रेटेड में भी अच्छा होगा। If IIT Kanpur is very good for BTech और इन्होंने इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के बच्चों को भी सो कॉल्ड एडमिशन देना स्टार्ट किया विद द ऑफर कि आप हमारे टीचर से इलेवेंथ ट्वेल्थ पढ़िए, हम एक इलेवेंथ ट्वेल्थ का स्कूल स्टार्ट करने वाले हैं, और उसके बाद फाइव परसेंट रिजर्वेशन मिलेगा हमारे ही बच्चों को IT entrance में, फाइव परसेंट का मार्क्स अपग्रेड मिलेगा, और हमारे वही टीचर्स जो IT के फोर ईयर बीटेक के स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं वही इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाएँगे। तो बच्चा क्या सोचेगा, भाई यही टीचर्स तो पेपर बनाते होंगे, इनकी आइडियोलॉजी हमको इलेवन ट्वेल्थ में मिल जाएगी, हमको बेटर अपॉर्चुनिटी मिलेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया है, एक्सपेरिमेंट्स अच्छे होंगे। तो बीटेक करने की जिस बच्चे की ख्वाहिश होगी वो इलेवन ट्वेल्थ बच्चों IT से करेगा या किसी स्कूल से करेगा? वो IT में ही पढ़ना चाहेगा। तो अभी तक तो इलेवन ट्वेल्थ का कोई एक्सपीरियंस नहीं था, बट बीटेक की रेप्यूटेशन की वजह से ऑटोमेटिकली इमेज किसकी अच्छी हो गई, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की। समझ में आ गया? नेस्ले वालों ने एक स्कूल खोल दिया। किस चीज का स्कूल खोला? Nestle public school. Sir national pension scheme लग रहा है। तो नेस्ले पब्लिक स्कूल में बच्चों को फूड, बेकरी, ऐसे सब्जेक्ट्स की इलेवन ट्वेल्थ में नॉलेज दी जा रही है। तो बच्चों को एक बात तो अश्योर हो गई, मार्केट लीडर से पढ़ रहे हैं तो जॉब का या बिजनेस आइडिया का तो प्रॉब्लम होगा ही नहीं। Is that clear? तो नेस्ले की फूड की इमेज इनकी कौन सी इमेज बना रही है बच्चों? स्कूल की। तो अगर ली कूपर बड़ा बढ़िया सो कॉल्ड शू बेचता था बच्चों, and now they have started selling trousers in their name, तो शू की रेपुटेशन अगर अच्छी है तो डेफिनेटली पब्लिक वुड थिंक कि इनका शू भी बहुत अच्छा होगा, तो अपने आप शू बिकने लग जाएगा कि नहीं? ट्राउजर, सॉरी सॉरी ट्राउजर बिकने लग जाएगा। तो इमेज बिल्डिंग यही है बच्चों। तो अगर मैं बच्चों को कॉमर्स पढ़ा रहा हूँ और मैंने बच्चों को बोला now I am starting teaching and giving coaching for skating, सर बहुत बढ़िया नचाते थे पढ़ाई में भी, स्केटिंग भी बढ़िया ही सिखाएँगे, चलो ज्वाइन कर लेते हैं। तो एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट अगर किसी ब्रांड का बहुत बढ़िया है तो वो दूसरा प्रोडक्ट भी अगर लॉन्च करेगा तो वो भी हमेशा अच्छा ही होगा। आपने बच्चों ताज होटल का नाम सुना है? ताज वालों ने कार बनानी स्टार्ट कर दी, टाटा ग्रुप है मतलब, बट अब ताज के नाम से कार आएगी। अब जब ताज का होटल बहुत अच्छा है तो ऑब्वियस सी बात है इनकी कार भी अच्छी होगी। इन्होंने एक शादी ब्याह वाला डाइवोर्स वाला रिजॉर्ट खोल लिया है। अब सर डाइवोर्स वाला रिजॉर्ट कैसे होता है? पूरा सफेद रंग का रिजॉर्ट होगा, सब लोगों के मुँह लटके रहेंगे, उसकी ट्रेनिंग दी जाएगी पहले। तो अगर आप ताज होटल में रुके मुंबई में, आपको बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस हुआ, और अब दस साल बाद आप गोवा घूमने जा रहे हैं फैमिली के साथ, आप कह रहे हैं सर अटैची उठाने वाला कोई नहीं, आप चले चलिए हमारे साथ। मैंने कहा चलिए भाई फ्री में जा रहे हैं, और वहाँ पे ताज का रिजॉर्ट था, तो आप उसी को प्रायोरिटी देंगे या वो सड़क छाप जैसे मैं होटल बुक कराता हूँ वैसे बुक कराएँगे, जहाँ एसी चलाएँगे तो पैसा लगेगा, नहीं तो नहीं, ताज रिजॉर्ट में रुकेंगे। तो कंपनी की बिल्डिंग इमेज की बहुत सो कॉल्ड बेनिफिट उसको मिल जाती है। यहाँ पे खोपड़े में बात गई। तो मारुति की महँगी गाड़ियाँ इसीलिए बिकती थी क्योंकि उनकी घटिया वाली सस्ती वाली भी बहुत बढ़िया प्रदर्शन देती थी। यहाँ पे एक एग्जाम्पल मैं ले सकता हूँ जिनको मैंने हेयर स्टाइलिंग सिखाई थी, जावेद हबीब जी। समझ में आ गया? इन्होंने हेयर स्टाइलिंग सीखी, शाहरुख खान ने मेरे को फोन किया, सर न्यू मूवी के लिए हमको हेयर स्टाइल बनवाना है, आप आ जाएँगे? मैंने कहा I have switched my business of teaching, तो भाई मैं तो नहीं आ पाऊँगा, मैं अपने असिस्टेंट को भेज देता हूँ। मैंने इनको भेज दिया। अक्षय कुमार ने इनसे बाल कटा लिए, समझ में आ गया? अनुष्का शर्मा जी ने इनसे बाल कटा लिए, विराट कोहली जी ने बाल कटा लिए, प्रियंका चोपड़ा जी ने बाल कटा लिए, अभी उनका बेटा हुआ था मुंडन भी इसी ने किए थे उनके। तो जावेद हबीब जी ने सोचा भाई मेरा ब्रांड बड़ा फेमस हो गया है, लेट्स ओपन अ नाई की दुकान, और इन्होंने पूरे वर्ल्ड वाइड अपने सलून ओपन कर दिए। तो बच्चों आप जावेद हबीब का नाम सुन के यहाँ जाते हैं या हर सलून पे जावेद हबीब ही बाल काट रहे होंगे इनका नाम सुन के? तो सो कॉल्ड इनकी जो इमेज है वो इनके बिजनेस को प्रमोट कर रही है। इसीलिए कहते हैं कि बचपन में वन टू फाइव में अगर आपकी इमेज अच्छी है तो सिक्स सेवन एट में टीचर आपको मॉनिटर बना देगा। नाइन टेंथ में अगर आपने स्कूल में दलिद्रापा चालू किया, इलेवन ट्वेल्थ में आपका प्रेम पत्र तैयार रहेगा। सस्पेंशन सर्टिफिकेट मतलब बस नाम लिखना है, टीचर ने साइन वन करा प्रिंसिपल से रखा हुआ है। समझ गए इस बात को? समझ गए? अगर आपने स्कूल को साइंस एक्टिविटी में टॉप प्लेस दिलवाई तो हो सकता है वो कल्चरल प्रोग्राम में भी आपको ही सेलेक्ट कर लें, स्पोर्ट्स में भी हो सकता है आप ही को सेलेक्ट कर लें। समझ में आ रही है बातें? चलिए, तो काफी business Environment आपको भी काम आ गया होगा। कोक डाइट, कोक की रेपुटेशन अच्छी थी, वो अगर कोक डाइट भी बेचेंगे तो रेपुटेशन अच्छी होगी। कोचिंग क्लास खोल डाले, कोक क्लासेस, और कह रहे हैं कि पास होने के बाद फीस दीजिएगा। मैं तो फिर वही ट्यूसडे को हनुमान मंदिर, फ्राइडे को मस्जिद के सामने बैठूँगा कटोरा लेके। समझ गए? चलिए, लिख लिया सबने? तुषा जी लिख लिया, नकीबा जी लिख लिया, वान्या जी लिख लिया।
Yes sir.
Yes sir.
Coping with rapid changes. पता था दिल्ली गवर्नमेंट को इयर्स अगो कि कल को भयंकर समस्या आएगी मेट्रोपॉलिटन सिटीज में, और उन्होंने स्टार्ट कर दिया मेट्रो का कंस्ट्रक्शन 2001 में। थोड़ा और पहले स्टार्ट हुआ था, 2005-6 तक तो ठीक ठाक लगभग मेजोरिटी एरियाज दिल्ली में कवर करने लग गई, बट स्टिल आज भी दिल्ली की मेट्रो लॉस में चल रही है, बट ये इकोनॉमिक लॉस है children, it is an economic loss, but Delhi is having a social gain. ये क्या होता है सर? अगर गाड़ियाँ इतनी रोड पे होती कितना पोल्यूशन होता, कितने लोग अस्थमा से मर जाते, उन सबके इलाज पे गवर्नमेंट को पैसे खर्च करने पड़ते, और अगर मर गए तो कितना ह्यूमन कैपिटल वेस्ट होता, कितने लोग जो अच्छा काम कर सकते थे वो मर चुके होते हैं। तो सोशल गेन है at the cost of economic loss. तो इस बात को पहले ही गवर्नमेंट ने सेंस कर लिया। Over the period of time देखा गया लखनऊ में भी ट्रैफिक प्रॉब्लम्स हैं, कानपुर में भी ट्रैफिक प्रॉब्लम्स हैं। तो आजकल तो लखनऊ और कानपुर में मेट्रो है जरूर, बट अभी उतना ज्यादा मेट्रो का ऑपरेशन है नहीं और मेजोरिटी खाली रहती है। दिल्ली की मेट्रो में एक चीज बड़ी बढ़िया है बच्चों, बिजी आवर्स में ऑटो एंट्री ऑटो एग्जिट, आप बस लाइन में खड़े हो जाइए, धक्का मार के लोग आपको अंदर कर देंगे। और अगर आपने बताया मेरे को दो स्टेशन के बाहर उतरना है, धीरे धीरे सरकते सरकते खिसकते खिसकते आप बाहर आते जाएँगे और आपके स्टेशन पे मोबाइल अंदर रहेगा, आप बाहर हो जाएँगे। ऑटो एंट्री ऑटो एग्जिट, समझ में आ गया? तो मेनी इडियट्स से फालतू में लखनऊ में मेट्रो बनाए, अरे आज का विजन नहीं है, it is a thirty year vision. तीस साल बाद इतनी जनसंख्या बढ़ जाएगी तो मैनेज कैसे होगी भीड़? तो अगर आज इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट नहीं किया गया तो कल को कॉस्ट भी और ज्यादा बढ़ जाएगी। समझ में आ गया? So to manage these changes हमारे बिजनेस मैनेजर्स को एक सुटेबल प्लान बनाना चाहिए। जैसे इलाहाबाद में बच्चों 2025 में कुंभ है, मेरे को बोला गया था आप डीएम बन जाइए कुंभ मेले का और पूरा मैनेज कर दीजिए। I said कि भाई मैनेज नहीं कर पाएँगे क्योंकि क्या हो गया नेटवर्क को, जस्ट होल्ड ऑन चिल्ड्रन, चलिए स्क्रीन स्विच हो गई थी, नो इश्यूज। तो लगता है कंप्यूटर बुरा मान गया, जूम बुरा मान गया। तो मैंने कहा भाई मेरी क्लासेस है, मैं नहीं कर पाऊँगा ये काम, आप स्पेशल ऑफिसर्स को अपॉइंट करिए। तो सीनियर आईएएस पीसीएस ऑफिसर्स को एक काम दिया जाता है और कुंभ मेले में पूरी सिटी बनाने का काम इन्हीं का होता है चिल्ड्रन। तो ऐसा नहीं कि जनवरी में कुंभ मेला जिस दिन स्टार्ट होना उसको दो दिन पहले स्टार्ट करेंगे। The city is in the phase of being restructured since last two years. पूरे नाले नालियाँ खोदी जा रही हैं कि कोई अगर नदी तक जाना चाहता है, पैदल नहीं चलना चाहता, नाली के थ्रू भी जा सकता है स्विमिंग करके। ओके, कॉपी फास्ट चिल्ड्रन। चलिए
यस।
Next, early warning signals and threats. अगर गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया कि भाई फर्स्ट अप्रैल 2030 के बाद से हम एक भी कमर्शियल व्हीकल को पेट्रोल, डीजल या सीएनजी से चलने ही नहीं देंगे, सबको कंपल्सरली किस पे स्विच करना पड़ेगा? ईवीज पे। टाटा के पास इतना स्टॉक है आज की तारीख में कि वो 2028 तक अगर अपनी मशीनरी को रिस्ट्रक्चर ना भी करें वो ट्रक बना सकते हैं। तो क्या टाटा वाले 2028 में बच्चों नए डीजल ट्रक्स बनाने की सोचेंगे? नो। They know कि दो साल बाद तो गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंगली जितनी भी कमर्शियल व्हीकल्स हैं they have to be converted on to EVs. तो अब उन्होंने स्ट्रैटेजी स्टार्ट कर दी ऐसे ट्रक्स बनाने की जो हाइड्रोजन पे चलेंगे या इलेक्ट्रिक पे या चार्जिंग सोलर के थ्रू होगी चल रहा है। खोपड़े में बात गई, because अगर आज ऐसा नहीं सोचेंगे तो कल को उनको मार्केट में कैप्चर करने की पोजीशन मिलेगी नहीं। तो आज से उन्होंने एडवर्टाइजिंग करनी स्टार्ट कर दी है कि we are switching to EVs, तो आप भी स्विच हो जाएँ। इसको कॉपी करिए बच्चों, मैं आपको रतन टाटा जी की एक बढ़िया स्टोरी बताता हूं अभी। बच्चों रतन टाटा जी की बहुत फेमस स्टोरी मैं आपको बताता हूं। ईयर्स अगो जब इनकी हालत खराब थी, the year in which they manufactured Tata Nano. Actually Tata Nano was not a very bad vehicle. इस व्हीकल के साथ मल्टीपल प्रॉब्लम्स हो गई। एक तो इनको डिच कर गई ममता आंटी हमारी। अभी ममता आंटी कौन है सर आपकी? अरे वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी जी। तमीज से बोलिएगा नहीं तो बुलडोजर चल जाएगा घर पे। इन्होंने फार्मर्स को प्रॉमिस किया कि हम जिसका जिसका लैंड एक्विजिशन कर रहे हैं उसको बदले में जॉब देंगे, हर घर से कम से कम एक आदमी को जॉब मिलेगा ही मिलेगा। ममता बनर्जी जी ने सोचा कि अगर लैंड एक्विजिशन के बाद इन्होंने जॉब देने सही में स्टार्ट कर दिया, और देने ही थे बेसिकली, तो लोग फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, तो हमारी सरकार को वोट कौन देगा, क्योंकि लोग फिर हमारे भरोसे, फ्रीबीज के भरोसे नहीं रहेंगे। और जिस जिस स्टेट में फ्रीबीज सरकार ने देनी स्टार्ट की वो स्टेट इंसॉल्वेंसी की कगार पे आ चुके हैं। केरला स्टार्ट हो चुका है, अगला नाम सो कॉल्ड पंजाब का है, और धीरे धीरे दिल्ली भी आ रहा है। गॉट it clear? फोकट में सामान मिलेगा आपको तो कहां आप काम करेंगे, इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी नहीं। तो इनके इंजीनियर्स, फैक्ट्री वर्कर्स पे लोग ईटा पत्थर फेंकने लग गए और इनको प्रोडक्शन स्टार्ट करने नहीं दिया। Then he contacted with the two three state chief ministers. उसमें से एक हमारे स्टेट यूपी की भी उस समय की चीफ मिनिस्टर थी, जिनका नाम क्या था? बहन मायावती, बीएमडब्ल्यू। काफी घूस वूस मांग ली उन्होंने। रतन टाटा जी बोले जय माता दी। There after इनको नरेंद्र मोदी जी ने कांटेक्ट किया और बोला आइए गुजरात में प्लांट लगाइए। इन्होंने कहा कि भाई हमारे पास इतना महंगा प्रोजेक्ट सेटअप करने का, जमीन खरीदने का पैसा नहीं है। He said मैं आपको एक रुपए में पूरी जमीन दे रहा हूं, सेटअप your plant. बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी ये बेवकूफ नेताओं ने अपने यूपी स्टेट से खो दी और टाटा ने वहां पे नैनो का प्लांट लगाया।
2400 करोड़ का नुकसान हुआ था वेस्ट बंगाल से प्लांट को शिफ्ट करने में गुजरात में चिल्ड्रन। एंड बढ़िया बात यह थी, फैक्ट्री में जितना इंस्टॉलेशन हुआ था एक नट बोल्ट का भी नुकसान नहीं हुआ, पूरा का पूरा सामान वैसे ही गुजरात पहुँचा। सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन पे जो पैसा खर्च हुआ वो खर्च हुआ। इन्होंने टाटा नैनो बनानी स्टार्ट की, बट सप्लाईज को पूरा करने के लिए ऑर्डर्स को आनन फानन में थोड़े इंफीरियर क्वालिटी वेंडर्स से सामान खरीद लिया। और वहाँ पे कुछ वेंडर्स ने जो स्टार्टर मोटर इनको सप्लाई की, गाड़ी स्टार्ट करते हैं चाबी से ना, वो स्टार्टर मोटर वाज डिफेक्टिव और इसकी स्टार्टर मोटर आगे जो बॉनेट होता है वहाँ लगाई जाती थी, वहीं पे फ्यूल टैंक होता था और वहीं पे टायर भी होता था। और स्टार्टर मोटर में स्पार्किंग चालू हुई, पेट्रोल ने आग पकड़ ली, ओम नमः स्वाहा हो गया गाड़ी का। ये चीजें बाद में इनको पता लगी, तब तक नैनो की बैंड बज चुकी थी। पहली प्रॉब्लम नैनो के साथ ये थी। दूसरी प्रॉब्लम, जिस देश में लोग डेढ़ लाख रुपए की मोटरसाइकिल खरीदते हैं, क्या आप एक्सपेक्ट करेंगे वो सवा लाख की कार खरीदेंगे? नो। इन्होंने क्या सोचा, कार किसके लिए बनाए? जो गरीब लोग हैं। गरीब इंसान इसलिए गरीब नहीं कि उसके पास पैसे कम है, उसके पास सारे रिसोर्सेस कम है। वो सब्जी लेने नैनो से तो नहीं जाएगा ना, जाएगा तो मोटरसाइकिल से ही। तो गलत सिनेरियो में इन्होंने गाड़ी लॉन्च कर दी। अफ्रीका में शायद लॉन्च की होती तो फायदा होता। Now they are recoming up with the electric version of Nano basically. तो ये गए फोर्ड मोटर्स के पास, जिनका एक ब्रांड है J L R. What is J L R? Jaguar Land Rover. और इन्होंने बोला कि भाई हमारे इंडिया बिजनेस को आप परचेज कर लीजिए। फोर्ड मोटर के सीनियर ऑफिसर्स ने बोला, जब बिजनेस करने की अकल नहीं थी तो किसने कहा था बिजनेस करो। ये बात रतन टाटा जी को बहुत चुभ गई। रतन टाटा जी इंडिया वापस आए और बोला प्लांट तो नहीं बंद करूँगा, एक दिन जैगवार लैंड रोवर को खरीदूँगा। और इन्होंने फाइनली कुछ साल पहले इस कंपनी को परचेज कर लिया विद the intention कि बहुत भड़के हुए थे, ईगो इशू था। और आज जो भी रेंज रोवर गाड़ियाँ इनकी हैं जैगवार लैंड रोवर की, same design are being copied in Tata Safari, Tata Harrier, Altroz, उन सेम डिजाइन को कॉपी करते हैं। पहले तो नहीं कर सकते थे क्योंकि ब्रांड किसी और का था, अब तो अपना ही है, और इस वजह से इनकी सेल्स बढ़ गई। तो इन्होंने so called early warning signal को पकड़ लिया था कि भाई बैंड बजने वाली है, चलो अपना धंधा किसी को बेच दो। समझ में आया कि नहीं आया? यही अर्ली वार्निंग सिग्नल आज के स्टूडेंट्स भी पकड़ रहे हैं कि भाई दादाजी ने जो बिजनेस स्टार्ट किया था उस जमाने में बहुत अच्छा था, क्योंकि उस जमाने में रिलायंस डिजिटल नहीं था मोहल्ले में, उस जमाने में रिलायंस स्मार्ट नहीं था, उस जमाने में रिलायंस ट्रेंड्स नहीं था। तो आज जब रिलायंस ट्रेंड्स में फोर नाइनटी नाइन रुपीज का कपड़ा मिलेगा बच्चों, क्या लोकल गारमेंट शॉप पे कोई जाएगा? नो। जितने की परचेज नहीं होती है एक होलसेलर की, उससे सस्ते पे रिलायंस स्मार्ट ग्रोसरी आइटम बेच देता है। क्या कोई कर पाएगा बिजनेस? तो आज का सो कॉल्ड यूथ क्या सोच रहा है? पढ़ लिख के सीए कर लो, बीटेक कर लो और कोई बढ़िया जॉब पकड़ लो, क्योंकि अगर एक करोड़ रुपए बिजनेस में लगा दिया शायद साल का दस लाख नहीं कमा पाएँगे, बट अगर दस लाख लगा के पढ़ाई कर ली शायद साल का एक करोड़ कमा लेंगे। समझ में आ गई बात चिल्ड्रन? एवरीबॉडी अंडरस्टूड? चलिए, सो, इसीलिए काफी कंपनीज अग्रेसिव एडवर्टाइजिंग वगैरह करती हैं ताकि हमारा प्रोडक्ट ज्यादा से ज्यादा बिकने लग जाए। Is everybody copied this? चलिए, supporting in planning and policy formulation. Again वो बजाज वाला एग्जाम्पल चिल्ड्रन, बट उसके अलावा एक और एग्जाम्पल है। हमें पता है कि भाई बीजेपी की गवर्नमेंट आएगी और ये बिजनेस कम्युनिटी को काफी सो कॉल्ड प्रमोट करेगी। अकॉर्डिंगली ये बात मैंने गौतम अडानी जी को बता दी और उन्होंने 5000 करोड़ रुपए का एक नया प्रोजेक्ट सो कॉल्ड स्टार्ट कर दिया। Is that understood? और इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने का पैसा वो इसी कॉन्फिडेंस से लगा रहे हैं कि बीजेपी इनके प्रपोजल को कैंसिल नहीं करेगी। अब बीजेपी की जेब में पैसा नहीं जा रहा है, देश की तरक्की में पैसा जा रहा है। तो सर बीजेपी को क्या फायदा, भाई देश तरक्की करेगा तो मेरी कुर्सी एज अ प्राइम मिनिस्टर बरकरार रहेगी। ऑफर आया था मेरे पास, मैंने कहा नहीं मैं अपनी कुर्सी में क्लास में ठीक हूँ। चलिए कॉपीफाई क्विकली चिल्ड्रन। तो बस बजाज वाला एग्जाम्पल याद रखिएगा बच्चों। और ये ऐसा सब्जेक्ट है जो बिना केस स्टडी के पढ़ाया जाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। अब बच्चे सोचेंगे सर इतना ज्ञान आता कहाँ से है। जब आप मेरी उम्र में आ जाएँगे आपके पास मेरे से भी ज्यादा ज्ञान होगा, क्योंकि मेरा वाला तो है ही आपके पास, प्लस और आप इम्बाइब करेंगे। समझ गए? पीपल अंडरस्टूड चिल्ड्रन? तो अगर राहुल बजाज के दो बेटों ने ये बात कभी सोची ही ना होती कि भाई कल को फ्यूल प्राइसेस बढ़ेंगे, पेट्रोल महँगा होगा, स्कूटर का माइलेज कम है, तो लोग इसको नहीं खरीदेंगे, तो उन्होंने कभी मोटरसाइकिल का प्लांट लगाया ही ना होता। कल ही देख रहा था मैं, टोयोटा का एडवर्टाइजमेंट था, हम हाइब्रिड हैं, नॉर्मल पेट्रोल व्हीकल अच्छे से अच्छा 18 किलोमीटर पर लीटर का भी माइलेज दे रहा है ना, तो समझ लीजिए बच्चों जैकपॉट है। हाइब्रिड व्हीकल अराउंड 27 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देता है। सर कैसे? एक पर्टिकुलर स्पीड से ऊपर जनरली हाईवे पे गाड़ियाँ तेज चलती हैं, आपकी गाड़ी जब चलेगी बच्चों फॉर एग्जाम्पल 30 किलोमीटर्स, तो उसमें 60% पेट्रोल यूज होगा, 40% करंट उसको बैटरी से मिलेगा इंजन को, तो आपका फ्यूल कंजम्पशन कम हो जाएगा। Is that clear? Copify fast children. बच्चों न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत डाल लीजिए। एडवांटेज वुड बी दिस कि जो भी रियल वर्ल्ड में हो रहा है यही सब हो रहा है, तो आपको और आसानी से समझ में आएगा। Resource utilization, very simple to understand. McDonald's का बिजनेस खराब तो नहीं हो रहा था, but due to the joining of brands like Burger King, और एक और आ गया आजकल बर्गर सिंह, अच्छा एक और आ गया बर्गर कंपनी, और मान लीजिए मैंने लॉन्च कर दिया बर्गर दुखी, सब बर्गर बेच रहे हैं, बर्गर खा के बाद में दुखी होंगे ना बुढ़ापे में। तो मैकडोनल्ड को लग रहा है भैया कंपटीशन बढ़ रहा है, और एक और वो भी तो है Kentucky fried chicken, KFC, इसका फुल फॉर्म है केंटकी फ्राइड चिकन, और केंटकी यूएस में एक जगह है बेसिकली। What it clear? वहीं से ये बूढ़े अंकल ने धंधा चालू किया था अपना और इंडिया तक चला आया। तो अब मैकडोनल्ड को क्या लग रहा है भाई, नुकसान ज्यादा हो रहा है, हमारे पास मैन पावर तो है, तो क्यों ना बिजनेस को एक्सपैंड करें। बुलाया था मेरे को इनॉग्रेशन में, मैं नहीं गया क्लास। तो मैक कैफे दस लोग थे, बर्गर तो उतना बिक नहीं रहा है, तो चार को बर्गर में लगा दो, दो को रईसों का कुकी, गरीबों का बिस्किट या बिस्कुट उस पर लगा दो, और दो को कॉफी बनाने के लिए लगा दो। पैसे की कोई कमी है ही नहीं बजाज ग्रुप के पास। तो इन्होंने सोचा हम ऑटोमोबाइल का बिजनेस तो कर ही रहे हैं, हम सो कॉल्ड मिक्सर ग्राइंडर भी बेच ही रहे हैं, let us start and use our extra money where Bajaj finance एक कंपनी खोल लेते हैं, तो एक्स्ट्रा पैसा लोगों को लेंड कर देंगे, वो हमारे ही प्रोडक्ट खरीद लेंगे, तो कम से कम बिजनेस मिलेगा। समझ में आ गया? तो मेरे को अगर लग रहा है कि मेरे पास एक्स्ट्रा टाइम है, I repeat, मेरे पास एक्स्ट्रा टाइम है, तो हो सकता है मैं नर्सरी के बच्चों का एक क्रेच खोल लूं मॉर्निंग आवर्स में, ना खोलूं? खोल सकते हैं। क्या करना है, नाच गाना कराना है, पैसा मिलेगा। अंडरस्टैंडिंग? तो कैसे आप अपने रिसोर्सेज को यूज कर सकते हैं। मान लीजिए आपका स्कूल ग्राउंड फ्लोर पे है और बहुत ज्यादा डिमांड है आपके स्कूल की, बच्चे बहुत पढ़ना चाहते हैं, टीचर्स भी मार्केट में अनएम्प्लॉयड बहुत ढेर सारे खलियर चल रहे हैं, तो क्या कर सकता है school? It can run in two shifts. समझ में आ गया? So like this resources could be used much better. क्या कर सकते हैं? क्या कर सकते हैं? नहीं, फ्लोर्स बढ़ाने में तो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट ज्यादा आएगी, और हमें लग रहा है कि कंस्ट्रक्शन कॉस्ट जितनी ज्यादा होगी उस पैसे को रिकवर करने में ब्रेक इवन पॉइंट जिसको बोलते हैं, कम से कम दस साल लग जाएंगे। What it clear? तो फ्लोर्स बड़ा करने में मैनेजमेंट प्रॉब्लम आ सकती है, बट दो शिफ्ट में उतनी मैनेजमेंट प्रॉब्लम नहीं आएगी। मॉर्निंग शिफ्ट के प्रिंसिपल हो सकता है अलग और आफ्टरनून शिफ्ट के अलग, टीचर्स सभी अलग होंगे। लॉजिक समझ में आ गया? Copy quickly children, very fast, be quick, be quick. Next, so let's move further children. चलते हैं मेन जिससे क्वेश्चन बनेगा और आप परेशान होंगे बच्चों, that is business environment कितने तरह का होता है। नेचुरल Environment की बात करें तो we have the element of air, we have the element of water and many thing, soil, flora, fauna, ठोना, fauna, सब बोल सकते हैं आप इसको। वैसे ही बच्चों business environment so called in all is of five types. ये जो ऑफलाइन क्लासेस से ऑनलाइन हो गया, नेटवर्क्स अलग-अलग आजकल हो गए, four G, five G. Five G network का सबसे ज्यादा मेडिकल फील्ड में क्या काम आएगा, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं बच्चों। If I ask you कि फाइव जी लाइसेंस इंडिया में किसके किसके पास है, तो आपके मुंह से दो जवाब निकलेंगे, वन is और दूसरा मरो हाँ, फर्स्ट इज जियो एंड दूसरा इज हवा बोल एयरटेल। वोडाफोन वाले भी गए थे बट इनको लाइसेंस नहीं मिला। क्यों? इनका बीस हजार करोड़ का डेट टुवर्ड्स द गवर्नमेंट अभी ड्यू है। सात हजार करोड़ इन्होंने पिछले से पिछले साल अक्टूबर में पे कर दिया था, बीच में भी कुछ पे किया है, बारह तेरह हजार करोड़ इनका भी पेंडिंग होगा। तो बच्चे कहेंगे तो इतने अंदर तक की बात आपको कैसे पता? One of my known person is VP finance in Vodafone children. तो एक दिन उनका मन बड़ा उदास था तो मेरे को अपनी सो कॉल्ड गाथा बताने लग गए। और बच्चों अडानी जी के पास भी 5G का इंडस्ट्रियल लाइसेंस है। ये कौन सा लाइसेंस होता है? अडानी जी 5G सर्विसेज मेरे को और आपको नहीं दे सकते, बट हॉस्पिटल्स को दे सकते हैं, यूनिवर्सिटीज को दे सकते हैं, इंस्टीट्यूशंस को दे सकते हैं, इंडिविजुअल कंज्यूमर्स को नहीं दे सकते। तो दोनों गुजराती भाइयों के बीच में सो कॉल्ड कॉम्प्रोमाइज है कि हम रिटेलर्स को बेचेंगे और तुम होलसेलर्स को बेचना। तो अब ये 5G कैसे काम करेगा इंडस्ट्रियल सेक्टर में, एक ग्लिम्स दे रहा हूं बच्चों आपको। Take an example of hospital called as Medanta, नाम तो सुना ही होगा। मान लीजिए मेदांता नियर बाय लखनऊ में लोकेटेड है और in the city of Prayagraj किसी को हार्ट स्ट्रोक आता है। प्रयागराज से लखनऊ अगर वो नॉर्मली जाना चाहेगा तो रास्ते में चौथा तेरहवीं क्रियाक्रम सबका इंतजाम डिस्कशन हो जाएगा, पहुंच नहीं पाएगा जिंदा वहां तक। तो मेदांता वालों ने प्रयागराज सिटी में लेटेस्ट से अपनी 50 हाईटेक आईसीयू एम्बुलेंस अलग-अलग जगह पार्क करवा दी। जैसे ही किसी को हार्ट स्ट्रोक आया उसके घर वाले फोन करेंगे और विद इन 6 मिनट्स एम्बुलेंस वहां पहुंच जाएगी। सर हमारे पड़ोसी घर ना बड़ी गली में है, उनसे कहिए बाहर घर ले लें तो निपट जाएंगे, क्योंकि स्कूटर वाली एम्बुलेंस तो है नहीं। एम्बुलेंस में उनको बैठाया जाएगा। मेदांता लखनऊ में डॉक्टर लाइव कॉल पे होगा। 5G नेटवर्क क्यों चाहिए सर? क्योंकि इसकी स्पीड बहुत तेज होगी। जो सो कॉल्ड हिसाब किताब लगाया जाएगा बॉडी में, जो पल्स रेट होगा, पता लगा पल्स रेट नौ बज के पैंतीस मिनट चालीस सेकंड में जो डिस्प्ले हो रहा है, हॉस्पिटल में वो पैंतालीस सेकंड में जा रहा है। डॉक्टर ने प्रिस्क्रिप्शन बोला वो दस सेकंड बाद मिल रहा है, टैया इंसान निपट गया। Super live, I repeat, it should be super live, real time होना चाहिए, मतलब सिर्फ नैनो सेकंड का डिफरेंस एडमिसेबल है। तो डॉक्टर वहां पे एक डॉक्टर दस एम्बुलेंस को प्रिस्क्राइब करेगा और बताएगा पेशेंट को क्या फर्स्ट एड देना है ताकि पेशेंट जिंदा वहां तक आ जाए। इसलिए स्पीड बहुत तेज चाहिए। अंडरस्टूड दिस चिल्ड्रन? समझ में आ गया? तो ये 5G का इंडस्ट्रियल लाइसेंस मेडिकल सेक्टर में इस तरह से काम करेगा। इसकी टेस्टिंग दो साल पहले इंडिया में कंप्लीट हो चुकी है और अब ये ऑपरेटिव भी हो चुका है काफी जगह। खोपड़े में बात गई। अब आप कहेंगे सर हमने देखा ही नहीं, फोन करो एम्बुलेंस को, किसी पड़ोसी पकड़ो, हार्ट स्ट्रोक करवाओ तो देख लोगे। समझ में आ गई बच्चों बात? तो ये कौन सा Environment हुआ?
Technological, but so called इसको कानूनन परमिट करना पड़ेगा पहले कि हॉस्पिटल इस तरह की टेली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग प्रिस्क्रिप्शन देने के लिए देश में अलाउड हैं। तो ये क्या बन जाएगा बच्चों? लीगल, और गवर्नमेंट को सपोर्ट करना पड़ेगा। It is political, और इससे हमारे हॉस्पिटल्स का रेवेन्यू और बढ़ जाएगा एंड सोसाइटी के लिए it proves to be a boon और अ बेन। बून बोला था ना इंटर रिलेटेड होता है, तो like this is inter related. अभी मैं ऑनलाइन पढ़ा रहा हूँ, त्विशा जी, नकीबा जी और वान्या जी मेरे को सिर्फ देख पा रही हैं, समझ में आ गया, बट क्लास में लोग मेरे को फिजिकली भी देख पा रहे हैं, आप लोग मेरे को कैमरे में देख पा रहे हैं। बट अगर ऐसी टेक्नोलॉजी आए, चार पाँच प्रोजेक्टर्स लग जाए, उससे ऐसा लाइट का फव्वारा बने कि मैं साक्षात आपको देख लूँ सामने, आप मेरे को देख लें। अभी एक रिसेंट मूवी आई थी, आ, उसमें सलमान खान जी डेविल बने थे, क्या नाम था मूवी का? रॉबिन हुड पांडे बने थे, रईसों को लूटते थे, गरीब बच्चों को देते थे पैसा। किक, यस, किक मूवी में वो चीट करता है पुलिस वालों को, कैमरे से उसका वो क्या कहते हैं एक स्ट्रक्चर तो घूमता रहता है, पुलिस को लगता है ओरिजिनल है। अभी रिसेंटली एक शाहिद कपूर जी की मूवी आई थी जिसमें कृति सैनन जी को रोबोट बनाया गया था, तो उसमें शाहिद कपूर जी की जो मौसी होती है वो ई रोबोटिक्स की मैनेजिंग डायरेक्टर होती हैं। She was there in US, but वो सो कॉल्ड इंडिया में मीटिंग लेती हैं तो लाइट के डिस्प्ले के थ्रू उनकी इमेज रियल इमेज लगती है, बट रियलिटी में वो होती नहीं है। समझ में आ गया? एआई बेस्ड। अभी मैं आपको इसका एक एग्जाम्पल भी दिखाता हूँ, बड़ा आपको अच्छा लगेगा, ध्यान से सुनिएगा बच्चों। कहाँ गया, कहाँ गया, मेरे को थोड़ी देर के लिए व्यू स्टॉप करना पड़ेगा, just hold on. Stop share कर दिया बच्चों, ये व्यू आ गया। इमर्सिव व्यू कैसे मिलेगा, रुक जाइए, इसको जरा होस्ट बना लेते हैं। चलिए मैंने अपने रिकॉर्डिंग को होस्ट बना दिया चिल्ड्रन, और यहाँ पे आने वाला है एक इमर्सिव व्यू। हाँ चलिए, तो अब ऐसा लगेगा कि जो हमारे बच्चे ऑनलाइन कनेक्टेड हैं, they are so called not sitting at their home, सामने नजर आ पा रहे हैं। अब मैं कैमरा लगा लूँ और यहाँ के बच्चे भी आपको नजर आ जाएँ, क्या कहना सर, तो लाइव एक्सपीरियंसेस बढ़ जाएँगे। चेंज करते हैं इमर्सिव व्यू को, और सर थोड़ा बोरिंग ना हो जाए, चलिए ऐसा लगे कि हम लोग पेड़ की छांव में कहीं बैठे हुए हैं, तो it would look like this. ये भी business Environment है चिल्ड्रन। जूम को लगा बोरिंग ना हो जाए, कॉर्पोरेट्स मीटिंग एकदम क्लासरूम का फील आए, तो this would be a feel of a classroom. समझ आ गया? सब लोग जब अपने घर में बैठ के ऐसे ही पढ़ने लगा, अरे बगल में बैठा हमारे, समझ में आ गया? तो तान्या जी को लग रहा होगा कि भाई नकीबा जी बगल में है। चलिए एक और है, बहुत बढ़िया। एक बार मेरे को अपनी सो कॉल्ड भतीजी का सीयूईटी का फॉर्म फिल करवाना था, तो मैंने उसको कनेक्ट किया इसी जूम पे children, and I share this. तो my brother said कि भाई तुम क्या मूवी देख रहे हो क्या इस समय? मैंने कहा नहीं, ये इमर्सिव व्यू जूम में काम करता है। समझ में आ गया? तो ये क्या है, ये भी एआई बेस्ड ही है बेसिकली। ओके, अब मेरे को लग रहा है मेरी शक्ल बड़ी मनहूस है तो मैं टचअप कर सकता हूँ फेस का। गॉट it clear? बिना लिपस्टिक यूज किए सो कॉल्ड लिपस्टिक वाला फील आ सकता है। मैं अपना चेहरा भी बदल सकता हूँ। तो सो कॉल्ड चिल्ड्रन, ये सारी चीजें आपको मिल जाएँगी। ये है टेक्नोलॉजिकल Environment. कौन सा Environment? टेक्नोलॉजिकल Environment. तो बोरिंग क्लासरूम जो होता है वो थोड़ा इंटरेस्टिंग क्लासरूम बन जाता है। ये तो अभी कम है, आप और बढ़िया सब्सक्रिप्शन अगर ले लें तो समझ लीजिए आपको लगेगा आप गोवा बीच में बैठ के क्लास अटेंड कर रहे हैं। चलिए कॉपी कर लीजिए इसको फास्ट। चलिए बच्चों, legal Environment, smoking is injurious to health, Consumer Protection Act 1986, 2019 और ना जाने कितने कानूनों में लिखा है, ब्रॉडकास्टिंग एक्ट में भी लिखा है। 85% टोबैको के पैकेट पे मुकेश का मुँह होना चाहिए, टूटा हुआ सड़ा हुआ जबड़ा। बट स्टिल क्या लोग सुधरते हैं बच्चों? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। आप मूवीज वगैरह देख लीजिए, शाहिद कपूर जी स्मोक कर रहे हैं, नीचे लिखा है smoking is injurious to health. अरे इतनी समस्या भैया तो बंद करवाओ ना ये सब फैक्ट्री। क्यों बंद करवाएँ? 28% का जीएसटी मिल रहा है, देश हम और आप थोड़ा चला रहे हैं, यही बेचारे चला रहे हैं। तो smoking is injurious for health. समझ में आ गया? ये लेबल अभी तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट आप 1986 का पढ़ेंगे, बट कोर्स अपडेट में 2019 से क्वेश्चन पूछा जाता है। चीजें वही हैं, थोड़ा सा डिफरेंस हो चुका है। गॉट it? तो मूवी के पहले बताना जरूरी है कि ये 16 प्लस है या 5 माइनस है। सर ये 5 माइनस क्या होता है? एंग्री बर्ड्स कुछ साल पहले मेरा बेटा मेरे को दिखाने ले गया था, उसकी मम्मी तो डिनाई कर गई, कह रही मैं घर छोड़ के भाग जाऊँगी बट ये मूवी देखने नहीं जाऊँगी। अब मुर्गा फंसा मैं, तो मैं ले गया, मैं सो गया। मैंने कहा बेटा जब पॉपकॉर्न बर्गर चाहिए होगा, कोल्ड ड्रिंक मेरे को उठा देना, I am sleeping. 2 घंटे बाद ही सेड पापा चलो, मैंने कहा पॉपकॉर्न लेने गया, नहीं मूवी खत्म हो गई। हमने समझ ली एकदम चैन की सांस ली। तो सो कॉल्ड ये सारी चीजें जरूरी हैं, पहले से आपको एक स्टैट्यूटरी वार्निंग देनी पड़ेगी। तो ये किस तरह का Environment है? लीगल Environment. तो एमसीक्यू में आपसे पूछा जाएगा, using, I repeat, airbags is compulsory as per Motor Vehicle Protection Act 2022। मान लीजिए for example, got it clear, is a part of which dimension of business environment? Sir sir political, Gadkari ji ने बनवाया था। अरे भैया कानून है इसके ऊपर, लॉ का नाम आ गया ना, तो it is which type of Environment? Legal. समझ में आ गया? The present party for the upcoming elections is very supportive for providing education to the students who live in masses और स्लम्स। कौन सा Environment हो गया? पॉलिटिकल। मिड डे मील अगर पूछेंगे तो लीगल है क्योंकि उसके ऊपर कानून बन चुका है। बट अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी रनिंग जो अभी रेजीम में है या जो आने वाली है, वो अगर अपने कुछ एजेंडे प्रॉमिस करती है बट कानून नहीं है देश में उसके ऊपर, तो वो पॉलिटिकल होगा बट लीगल नहीं होगा। तो बच्चे पॉलिटिकल और लीगल में काफी कंफ्यूज होते हैं। समझ में आ गई बात?
पक्का? तो यूट्यूब पे आ जाते हैं लोग मोदी जी की, अमित शाह जी की बेइज्जती करने के लिए। नालायक जिस देश में रहेंगे उसी में उल्टा पुल्टा बोलेंगे। तो गवर्नमेंट इन यूट्यूबर्स के ऊपर रोक लगाने के लिए एक बिल ला रही है, यूनिफॉर्म ब्रॉडकास्टिंग कोड बिल, ऐसे ही कुछ है। अभी ये कानून बना नहीं है, बहुत जल्दी बनने वाला है। लास्ट ईयर ये बिल आ चुका है, एक दो साल में बन जाएगा। तो अभी तक ये पॉलिटिकल Environment है, but when it will become a law children, तब क्या हो जाएगा? लीगल Environment हो जाएगा। समझ में आ गया? और सबको, गूगल को, यूट्यूब को, सारे ऑनलाइन मीडियाज को बोला जाएगा आप इस कानून को सपोर्ट करने में हमारी हेल्प करें। कोई भी ऐसा फोल कंटेंट अगर लेके आ रहा है which is against the nation, any country, India की बात नहीं कर रहे, हमारे यहाँ के लोग अगर पड़ोसी देश के बारे में कुछ उल्टा पुल्टा बोलेंगे उनको भी हम ब्लॉक कर देंगे। तो यूट्यूब ने एक रोबोट बना दिया अपना कि जब वो इस तरह के स्लैंग फोल लैंग्वेज सुने ऑटोमेटिकली चैनल ब्लॉक हो जाए। तो कौन सा Environment हो गया? टेक्नोलॉजिकल Environment, आर्टिफिशियल Environment नहीं, टेक्नोलॉजिकल Environment. इसीलिए एआई पे काफी काम चल रहा है आजकल। समझ गए बच्चों बात? चलें आगे, चलिए। पॉलिटिकल Environment, यस, कुछ वीडियोस डिलीट हो जाते हैं। अभी मैंने एक वीडियो डाला तो उसमें एक अजय केडिया जी हैं, काफी अच्छे सो कॉल्ड इन्फ्लुएंसर भी हैं, बातें भी अच्छी बताते हैं। एक उन्होंने गाना यूज किया बॉलीवुड का स्टॉक मार्केट के ऊपर, बड़े ढेर सारे व्यूज मेरे चैनल पे उस पर आए, तो मैंने लिख दिया उस पर that the song और the video doesn't belong to me, it is the sole property of the owner. तो सो कॉल्ड उन्हें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक मैंने प्रयागराज में एयर शो शूट हुआ था, तो मैंने अपने आईफोन 14 से उसको शूट किया, very fond of airplane and all that, तो मैंने उसमें फाइटर मूवी का एक सॉन्ग ऐड कर दिया और तुरंत उस पर मतलब अपलोड होते ही आ गया कॉपीराइट है इस पे। बट उनका कि जो ओरिजिनल ऑथर है इसका सॉन्ग का, उसने इस वीडियो को या ऑडियो को यूज करने की परमिशन दी है। मैं नहीं तो चार पांच बार ऐसा करूंगा मेरा चैनल ब्लॉक हो जाएगा। समझ में आ गई बात? चलें आगे बच्चों, चलिए। पॉलिटिकल Environment, अभी गवर्नमेंट एक रूल ला रही है ना, one nation one election. Sir इससे होगा क्या? आपकी उम्र 18 साल है, एमपी एमएलए दोनों को आपको इलेक्ट करना होगा, एक मशीन एमपी के लिए और एक एमएलए के लिए। आप जाइए बटन दबाइए, वोट पड़ जाएगा। सर फायदा क्या? किसी स्टेट में इस साल इलेक्शन है, किसी में अगले साल इलेक्शन है, हर साल उतना ही पैसा खर्च हो रहा है। तो आप दोनों इलेक्शन अगर एक साथ कराएंगे तो एक ही रूम में दो बैलेट मशीन होंगी, तो खर्चा हमारा सोच लीजिए कितने अरबों खरबों कम हो जाएगा। मतलब अगर इंडिया में हर पांच साल में एक सेंटर का इलेक्शन और लगभग बत्तीस स्टेट और यूटीज मिलाकर इलेक्शन कराएं, थर्टी थ्री टाइम्स इलेक्शन होता है, कभी किसी स्टेट का कभी किसी स्टेट का, और हर स्टेट का एक साथ तो होता नहीं है। अगर सारा इलेक्शन एक साथ हो जाए चिल्ड्रन, खर्चा कितना हो जाएगा? वन बाय थर्टी थ्री। तो अगर एक बार इलेक्शन कराने खर्चा हजार करोड़ है चिल्ड्रन, तो तैंतीस बार इलेक्शन कराने का खर्चा तैंतीस हजार करोड़ होगा। तो कितना पैसा सोच के बचेगा। बट प्रॉब्लम क्या है सर, किसी स्टेट में अभी तीन साल पहले इलेक्शन हुआ, सेंट्रल का अब हो रहा है, तो बोला जाएगा इनका इलेक्शन नल एंड वॉइड हो गया, अब इनका इलेक्शन फिर से होगा। अच्छा सर मान लीजिए सारे स्टेट्स का इलेक्शन एक साथ हो गया, फिर किसी की पार्टी भंग हो गई चार साल बाद ही, कोई बात नहीं, अब ये इलेक्शन एक साल बाद ही होगा, अभी इलेक्शन नहीं करवाएंगे, तब तक यहां पे क्या रहेगा, प्रेसिडेंट रूल रहेगा। क्या रहेगा? प्रेसिडेंट रूल। समझ में आ गया? इससे एक एडवांटेज क्या होगा? सेंट्रल गवर्नमेंट का शिकंजा हर स्टेट पे थोड़ा और हो जाएगा। जो पार्टीज फ्रीबीज वगैरह ऐसे बांटती रहती हैं वो थोड़ी सी कम हो जाएँगी। एंड अबव ऑल कितने लाखों अरबों खरबों करोड़ों रुपए कंट्री के बच जाएँगे बच्चों। समझ में आ गया? बात करते हैं गुजरात स्टेट की बच्चों। रियल लाइफ एग्जाम्पल आपको बता रहा हूँ चिल्ड्रन। गुजरात कैसे कंट्री का सबसे बड़ा इंडस्ट्री डेवलप्ड हब बना चिल्ड्रन। मैं आपको आज की बात नहीं बता रहा हूँ, इट इज सिंस 2006 बच्चों। अगर आपको गुजरात में एक इंडस्ट्री, एक बिजनेस सेटअप करना है, मान लीजिए आपका प्लान 100 करोड़ सेटअप करने का है, 100 करोड़ का सेटअप लगाने का, कोई प्रॉब्लम नहीं है। गुजरात गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, एक लेटर ऑफ इंटरेस्ट, जिसको एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट ईओआई बोलते हैं कॉमर्स की भाषा में, I hope so I am not very fast, EOI file करना पड़ेगा आपको। 15-20 दिन एक महीने के अंदर वहाँ से रिप्लाई आएगा, you are invited to come for a 2 day visit at our place. Airport, railway station, bus station, जैसे आप जाएँ, आप लैंड करेंगे, वहाँ पे उतरेंगे, आपको सरकारी आईएएस ऑफिसर तो नहीं बोलूँगा, the assistant people will take catch of you, jail में नहीं लेके जाएँगे, होटल में आपको छोड़ देंगे, नहा धो लीजिए, पता नहीं कितने दिन से नहीं नहाए होंगे, रेडी हो जाइए, नाश्ता पानी कर लीजिए, आपको कुछ 5-10 साइट्स घुमा दी जाएँगी, जो आपको पसंद आए बता दीजिएगा। Within 1 month no objection certificate, water supply, fire department, electricity, land department, revenue department, इन सब के लिए करोड़ों रुपए घूस खर्च करनी पड़ती थी आज तक दूसरे स्टेट में, आज भी करनी पड़ती कितनी जगह। ये सारे no objection certificates business start करने से पहले आपको लेने पड़ेंगे। बातें समझ में आ रही हैं? कुछ नहीं करना, ये सारा काम वहाँ की गवर्नमेंट आपके लिए करेगी। जिस दिन ये सारा काम हो जाएगा, यू विल बी इनवाइटेड, आइए अपनी फैक्ट्री का कंस्ट्रक्शन, भूमि पूजन स्टार्ट करिए। जमीन, लोग बोलते हैं गौतम अडानी जी को मोदी जी ने 2 रुपए में दे दी। पता है बच्चों कौन सी जमीन थी? जहाँ 20 फुट का तालाब था। उस जमीन को डेवलप करने में शायद गौतम अडानी जी ने 10,000 स्क्वायर, सॉरी रुपए स्क्वायर यार्ड खर्च किए। 2 रुपए तो एक टोकन अमाउंट है, उसके बाद पूरा पैसा इन्होंने खुद लगाया। क्योंकि हमारे देश में वही हाल है, क्रैब्स ढेर सारी जगह जा रहे थे एक प्लेन से, पायलट कह रहा है क्रैब काट तो नहीं लेगा, इंडियन क्रैब्स हैं, कोई भी बाहर निकलने की कोशिश करेगा दूसरा उसको पकड़ लेगा। इज दैट अंडरस्टूड और नॉट? समझ थी। अब दूसरे स्टेट्स को भी अकल आ गई है। इसको यूपी में पिछले 4 साल से स्टार्ट किया गया, इस साल चौथा समिट था, अ, 10, 11, 12 फेब में शायद, या तीसरा था शायद। पंजाब इसको एक साल और पहले से स्टार्ट कर चुका है। बाकी महाराष्ट्र वगैरह तो वैसे ही इतना इकोनॉमिकली डेवलप्ड है, तो वहाँ इन सब नाटक नौटंकी की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे आप आइए, अपना प्लांट लगाइए, जमीन वगैरह क्या बेच थोड़ा रहे हैं और घर नहीं बना सकते आप उस जमीन में, माइंड it, विला बना लिया बहुत बड़ा सा, आपको इंडस्ट्रियल सेटअप ही करना पड़ेगा। कॉलेज खोल लो, कोई टेक्निकल इंस्टीट्यूशन खोल लो, फैक्ट्री लगा लो, दुकान लगा लो, ये अलाउड है बस।
गवर्नमेंट को क्या फ़ायदा? भाई गवर्नमेंट को टैक्स मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, वहाँ के लोग खुश रहेंगे तो चीफ मिनिस्टर साहब की सीट बरकरार रहेगी। और इनको तो सिर्फ़ सीट का मोह है ना, इनको पैसे का क्या मोह है? नहीं समझ में आया? आपके पापा मम्मी एक जमाने में मेहनत करते थे, पैसा कमाते थे घर चलाने के लिए, आज वो सब कुछ हो चुका है। आज उनकी उम्मीद क्या है? हमारा बच्चा बहुत अच्छा करे, आईएएस ऑफिसर बन जाए, मनीष मल्होत्रा की तरह बढ़िया डिज़ाइनर बन के सौरभ सर के कपड़े डिज़ाइन कर दे। सर ये आधा सेंटेंस नहीं अच्छा था सर, ताकि सो कॉल्ड सोसाइटी में लोग उनको और रिस्पेक्ट दें। तो एक नेता भी बस यही चाहता है, उसकी पैसे की चाहत कम होती है, कुछ होते हैं दलित नेता इनको पैसा ही चाहिए, बाकी उससे कुर्सी की शौक होता है, कुर्सी की ख्वाहिश होती है बस। जैसे हमारी दादी माँ, बहुओं की नकेल कसे रहो बस, सब मेरी बात माने, पीठ पीछे कुछ भी बोले सामने जी माता जी जी माता जी बोलते रहे। समझ में आया कि नहीं आया? तो बाकी स्टेट्स में होने लग गया, यूपी में भी है। अभी यूपी में लास्ट ईयर दो साल पहले सैमसंग ने हज़ार करोड़ रुपए का प्लांट लगाया, फॉक्सकॉन ने प्लांट लगा लिया यूपी के अंदर चिल्ड्रन। तो इसीलिए सब काम किया जा रहा है ताकि इंप्लॉयमेंट बढ़े। बेसिकली चोरी डकैती तभी कम होगी, लोग खा लिया तो ई रिक्शा चलाएँगे। जो चेन स्नैचिंग करते थे ना वो आजकल ई रिक्शा चला रहे हैं, क्योंकि उनको दिन भर का हज़ार दो हज़ार मिल गया, महीने का तीस हज़ार। पहले बाली खींचते तब भी तीस हज़ार मिलता था, बट तब पुलिस में जाने का डर होता था, अब ये डर नहीं। समझ गए? तो अगर बच्चों गवर्नमेंट स्टेबल है तो आपको पता है कि आपकी जो बिज़नेस पॉलिसीज़ हैं वो हमेशा बढ़िया फेयर आउट करेंगी, आपको कोई रोकेगा नहीं। समझ में आ गई बात कि नहीं आई बात? और ये बच्चों पता है कहाँ से इंस्पायर हुआ? मैं आपको आईईडी में इकोनॉमिक्स में इलेवेंथ वालों को बता चुका हूँ, आईएससी वालों को, सीबीएसई वालों को ट्वेल्थ में बताऊँगा। चाइना का ग्रेट लीप फॉरवर्ड प्रोग्राम, अपने घर के कोर्ट यार्ड में कारपेंट्री का काम चालू कर दो। हिंदुस्तान में काम चालू करोगे ना, वो बड़ा फर्नीचर का दुकानदार जाके आईएएस ऑफिसर को बोलेगा दस हज़ार घूस देना उसकी दुकान बंद करवाओ, क्योंकि इसकी वजह से मेरी दुकानदारी चौपट हो रही है। गॉट it clear? तो आत्मनिर्भर भारत इसी तरह बन पाएगा। अंडरस्टूड this? चलिए, और अगर आपको हमेशा डर सताता रहे, अब पता नहीं अभी वाली गवर्नमेंट तो अच्छी है, कल को आए हमारा बिज़नेस ही ना टेक ओवर कर ले, तो किसके लिए हम बिज़नेस सेटअप करें? पॉलिटिकल Environment समझ गए बच्चों? ये किस कंट्री का मैप है? थोड़ा सा ऊपर से कट गया है। चलिए, ये बगल वाला भी कुछ टाइम में इंडिया ही हो जाएगा बच्चों, पूरा रट लीजिएगा। हाँ, ये भी इंडिया हो जाएगा कुछ टाइम में। चलिए, समझ गए? हो सकता है मेरे को प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए वहाँ का। सोशल Environment, ये क्या होता है? Literacy rate, customs and values, beliefs and lifestyles. अभी नवरात्रि का समय चल रहा है बच्चों, और काफी आउटलेट्स जो चिकन बिरयानी वगैरह बेचते थे बड़े बड़े शहरों में, उन्होंने बोर्ड टांग दिया है, no chicken till biryani, sorry till Navratri ends. अगर वो ये काम अभी भी करते रहे तो सोसाइटी उनके अगेंस्ट हो जाएगी कि भाई इस सीजन में तो सब खाना खाया नहीं जाता, समझ में आ गया? तो क्यों ये बेच रहे हैं? इनको सिर्फ प्रॉफिट की चिंता है, इनको सोशल कस्टम्स और बिलीफ की चिंता है ही नहीं। समझ में आ गया? बुरा मत मानिएगा, मैकडोनल्ड जिस दिन मुंबई में वड़ा पाव बेचने लग गया बच्चों, सेल सौ गुना हो जाएगी। यूपी में मैकडोनल्ड्स अगर खस्ता कचौड़ी बेचने लग जाए, सेल बढ़ जाएगी। मध्य प्रदेश में पोहा बेचने लग जाए तो सेल बढ़ जाएगी। बट अभी वो ये काम नहीं कर रहे। आलू टिक्की क्यों लेके आए? कस्टम्स एंड वैल्यूज, बिलीफ, खा खा के बर्गर आलू हो जाएँगे, बट आलू को खाना छोड़ेंगे नहीं। समझ में आया? विराट कोहली जी का नाम तो सुना ही होगा। अब विराट कोहली जी बच्चों एक एडवर्टाइजमेंट करते हैं किस ब्रांड का? मान्यवर। और जैसे ही दीपावली नजदीक आती है, क्या बोलते हैं, क्या पहनो? मान्यवर का कुर्ता पहनो। समझ में आ गया? अब सोचा गया मान्यवर वालों ने कि भाई कैसे लेडीज आउटफिट का सो कॉल्ड प्रमोशन किया जाए। तो पहले उन्होंने सोचा कि जो बिडेन की वाइफ को बुला लिया जाए, बट क्या जो बिडेन की वाइफ इंपैक्ट डालेगी? नहीं डालेगी। समझ में आ गया? फिर सोचा गया प्रियंका चोपड़ा जी को बुला लिया जाए, इंपैक्ट होगा उतना ज्यादा नहीं होगा। करीना कपूर खान जी को बुला लिया जाए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बुला लिया जाए अनुष्का शर्मा जी को और मोहे का ब्रांड एम्बेसडर बना दो। तो आपके पापा जब मान्यवर का कुर्ता खरीदने जाएँगे तो आप मम्मी को बोलेंगे, मम्मी अपने लिए यहाँ से बढ़िया एक साड़ी सूट खरीद दो। समझ में आ गया? तो इसीलिए हस्बैंड वाइफ को लिया गया है कि अगर हस्बैंड मान्यवर से शॉपिंग कर रहे हैं तो भाभी जी और आंटी जी भी मोहे से शॉपिंग कर ही लें। नहीं समझे बात को? इसीलिए हस्बैंड वाइफ डुओ को लिया गया है। तो सर प्रियंका चोपड़ा निक जोन्स को भी ले सकते थे। निक जोन्स अपने देश का नहीं है ना, ज्यादा इंपैक्ट नहीं डालेगा। सर आपको और आपकी वाइफ को ले सकते थे, दोनों ही बहुत बिजी हैं। मेरे को क्लास लेनी है, मैं बिजी हूँ। सर हमारे पापा मम्मी बुरे थे क्या? मम्मी कह रही है मैं ये सब दलिद्दर काम नहीं करूँगी। पापा कह रहे हैं मैं अपना बिजनेस देखूँगी जो एडवर्टाइजमेंट करूँ। समझ में आ गई बच्चों बात? क्लियरली अंडरस्टूड? तो so called this is called as again lifestyle चल रहा है। अगर हमारे कंट्री में गोल्ड ज्वेलरी को बिकवाने के लिए सिर्फ और सिर्फ रोनाल्डो को ब्रांड एम्बेसडर बना लिया जाए, बिकेगी ज्वेलरी? नहीं बिकेगी। स्पोर्ट्स वेयर है, डीकैथलॉन नाम सुना होगा आपने, सस्ता और अच्छा है। इसके लिए रोनाल्डो भाई साहब अगर या धोनी भाई साहब अगर एडवर्टाइजमेंट के ब्रांड एम्बेसडर बने तो ये बिकेगा। बट अगर सो कॉल्ड मोहे बिकवाना है तो विराट कोहली की वाइफ को ही लेना पड़ेगा, या पूरे कपल को चेंज कर दो। तो सर अक्षय कुमार और उनकी जो वाइफ है उनको ले लेते हैं। उनकी वाइफ बहुत बड़ा सोशल फिगर है नहीं, लोग उनको ज्यादा जानते नहीं। समझ में आ गया? सर धर्मेंद्र को ले लें, अब उसके साथ या तो बसंती फिट बैठेगी, दो शादी कर चुके हैं, तो पता लगा वही ब्रांड मान्यवर वाला धर्मेंद्र शूट कर रहे हैं, बीवी की लड़ाई हो गई। अच्छा तुम्हारी दूसरी शादी करने की प्लानिंग है इसका मतलब।
काजोल और अजय देवगन, चलिए अंजलि जी फैन है काजोल जी की। अजय देवगन को इसलिए नहीं ले सकते क्योंकि थोड़े फाइटर टाइप के हैं, व्हाट, तो उनसे अगर वुडलैंड का जूता बिकवाना है तो चल जाएगा। अब वुडलैंड वाले लेडीज शू तो जनरली नहीं बनाते हैं, शूज बनाते हैं मतलब वो सैंडल वैंडल नहीं बनाते हैं, इसलिए काजोल जी जो हैं वो काजल के एड में अच्छी लग सकती हैं। हाँ, लारा अडवाणी क्या नाम है, अरे भाई कियारा जो भी है, मैं कम मूवी देखता हूँ। हाँ, सिद्धार्थ जी उतने बड़े स्टाइल ऑफ फैक्टर नहीं है जितने विराट कोहली हैं, और सिद्धार्थ जी को रखना तो मैं क्या बुरा हूँ, समझ में आ गया, कल आ जाऊँगा शेप बना के। चलिए ये बात समझ में आ गई बच्चों। एडवर्टाइजमेंट इंडिया में मैक्सिमम किस भाषा में होते हैं बच्चों? Hindi. So my lecture should also compromise maximum of what language children? Hindi, क्योंकि अंग्रेजी में बच्चों को फील थोड़ा सा कम आता है। तो इंडिया में लिटरेसी रेट थोड़ा सा पुअर है, इसलिए ज्यादातर एडवर्टाइजमेंट नॉर्थ इंडिया में किस भाषा में होते हैं? हिंदी में। और साउथ इंडिया में इंग्लिश नहीं, उनकी जो अपनी कन्नड़ वगैरह तमिल वगैरह जलेबी वाली भाषा है उसमें ज्यादा होते हैं। समझ गए? मदर टंग। मैकडोनल्ड्स यूपी में जब स्टोर ओपन करता है बच्चों, इंग्लिश और हिंदी यूज करता है। और आप कभी मुंबई जाइएगा, वहाँ पे वो लोग सो कॉल्ड मराठी से थोड़ा सा डिफरेंट है, पूरा मराठी नहीं होता, हिंदी में जैसे ड़ा होता है ना डा, तो वहाँ डा नहीं होता, वहाँ ड़ा चलता है। तो जैसे पुलिस है तो दे राइट पुलिस, तो अगर मैकडोनल्ड्स नियर पुलिस स्टेशन है तो नियर पुलिस स्टेशन है, पापा में ओ की मात्रा। समझ में आ गया? आ, मारवाड़ी नहीं होता, थोड़ा सा मतलब वो थोड़ा सी हटके भाषा होती है। तो मैकडोनल्ड उसी तरह से वहाँ पे भाषा भी लिखता है अपनी, नहीं तो शिवसेना वाले कहेंगे बंद करो स्टोर को कल से। अंडरस्टूड दिस? चलिए, तो local language is used more. Economic environment, what is this? ज्यादातर कंपनीज क्यों हाइब्रिड मोड पे चली आई बच्चों? ज्यादातर ज्वेलरी वाले क्यों 18 कैरेट गोल्ड बेच रहे हैं? ज्यादातर पर्सनल कंप्यूटर्स आज लैपटॉप के नाम पे क्यों बिक रहे हैं? और ज्यादातर मोबाइल फोन्स में, स्मार्टफोन्स में गूगल एंड्रॉइड क्यों आ गया? सब चीजों का जवाब एक ही है बच्चों, cost factor. Petrol day by day महँगा हो रहा है, गोल्ड डे बाय डे महँगा हो रहा है। तनिष्क बेचता था जनरली 22 कैरेट वाली ज्वेलरी, जब गोल्ड 30 40 50 हजार था, आज भी बेचते हैं। गोल्ड महँगा हुआ, कार्ट लेन जैसा स्टोर ओपन कर दिया, एंड प्योरिटी कितनी कर दी गोल्ड की? 18 कैरेट, ताकि लोगों को सस्ता पड़ जाए। और महँगा हुआ 12 कैरेट, स्टोर का नाम मियां, पांच छह हजार रुपए में पेंडेंट मिल जाएगा। मौसी जी ने आपकी बड़ी दीदी की शादी में 22 कैरेट का 12 ग्राम का पेंडेंट सेट दिया था। अब मौसी जी की पोती की शादी है, आपकी मम्मी कह रही है भैया गोल्ड बहुत महँगा हो चुका है, चलो मियाँ से बारह कैरेट का खरीदते हैं, नाम तो होगा गोल्ड का। समझ में आया कि नहीं आया? चांदी का देकर गोल्ड की पॉलिश ना करवाना, खाना वापस निकाल लेंगे जो खाया है। ओके, तो ये सब गेम इसीलिए प्ले किया जा रहा है। आने वाले टाइम बच्चों एट कैरेट की ज्वेलरी मिलेगी आपको। इंडिया में ये अब आया है 2022, 23, 24 में, विदेशों में पिछले 25 साल से चल रहा है। रीजन बीइंग उनकी औकात तो होती नहीं गोल्ड खरीदने की। अंडरस्टूड? पहले लैपटॉप्स आया करते थे एल्युमिनियम केसिंग के साथ चल रहे हैं, मेटल बहुत महँगा हो गया। आजकल के लैपटॉप्स प्लास्टिक बॉडी में ज्यादातर आ रहे हैं। समझ में आया? पहले लैपटॉप्स में स्क्रीन ग्लास की हुआ करती थी, आजकल एलईडी या एलसीडी प्लास्टिक बेस लग रही है क्योंकि ग्लास थोड़ा सा महँगा पड़ता है। समझ में आई बात?
सर प्लास्टिक का यूज क्यों होता है वो बिजनेस तो कोई वो नहीं करता क्या?
प्लास्टिक बेसिकली रिसाइकल करना इजी है इन कंपैरिजन विद कि उसको ऐसे ही डंप करके छोड़ दें। सैमसंग क्लेम करता है कि हम अपना 90% से ज्यादा प्रोडक्शन रिसाइकल प्लास्टिक से करते हैं। समझ में आ गया? अब दुखी मत होना सर, सवा लाख का फोन खरीदा है, गैलेक्सी अल्ट्रा थ्री रिसाइकल्ड है, बिल्कुल रिसाइकल्ड है, एप्पल रिसाइकल यूज करता है। समझ में आ गया? ये अगेन लीगल Environment हो गया। ओके, तो इकोनॉमी को आप ठीक से चलाएँ, कॉर्पोरेट प्रॉफिट ज्यादा से ज्यादा हो, इन्फ्लेशन कम से कम, एम्प्लॉयमेंट ज्यादा से ज्यादा, ये सारे फैक्टर्स जो डायरेक्टली कंट्री को बूस्ट करेंगे children, they are called as a part of which environment? Economic environment. खोपड़े में बात गई चिल्ड्रन, समझ में आ गया? आपने देखा होगा शॉपिंग करने जब आप जाते हैं, इलाहाबाद में तो बैन हो गई है पॉलिथीन गंगा पर्यावरण की वजह से। एक टाइम था जब गवर्नमेंट काफी चालान काटती थी लोगों का, और अब फिर से कुंभ है अगले साल, पॉलिथीन पूरी तरह से बैन हो जाएगा। सब्जी वाला कहेगा दीदी जी घर से झोला लेके आइए। सोशल Environment, what समझ में आ गया? चलिए छापोफाई कर लीजिए जल्दी से। People understood what is economic environment children? Confirm? House loan पे रेट ऑफ इंटरेस्ट लोएस्ट रखा जाता है, पर्सनल लोन पे रेट ऑफ इंटरेस्ट हाईएस्ट रखा जाता है। Again it is a part of social as well as economic. Social इसलिए ताकि जो लोग महँगा इंटरेस्ट रेट अफोर्ड ना कर पाए उनको भी घर खरीदने में प्रॉब्लम ना हो। इकोनॉमिक इसलिए ताकि ज्यादा से ज्यादा सो कॉल्ड लोगों के ऊपर मॉनेटरी बर्डन या इन्फ्लेशन इफेक्ट घरों का ना आए। समझ गए? तो काफी पॉइंट्स आप ऐसे पढ़ेंगे जो आपको एकदम कंबाइंड लग रहे होंगे। तो इसीलिए केस स्टडी या एमसीक्यू जब आए बच्चों, बहुत ध्यान से पढ़ के देखना, बहुत ध्यान से। That's why book का टेक्स्ट बहुत ध्यान से पढ़ के जाइएगा, बहुत ध्यान से। ओके, हाँ प्रियंका जी कोई प्रश्न था आपका? हम्म,
सर वहाँ पे तो वो होते हैं ना क्योंकि वहाँ से स्पेस होती है।
नहीं, वहाँ पे भी होम लोन होते हैं, हर जगह होते हैं बट मेरा क्वेश्चन नहीं नहीं, मेरा क्वेश्चन ये है कि होम लोन पे रेट ऑफ़ इंटरेस्ट कम क्यों है?
कंपैरेटिवली
तो उसके दो व्यू पॉइंट्स हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोन डिस्ट्रीब्यूट हो, बैंक का धंधा पानी चले, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को घर खरीदने का मौका मिल पाए। ये जो घर खरीदने का मौका मिल पाए वाली लाइन है, ये सोशल Environment होगा। बट ज़्यादा से ज़्यादा बैंक का बिज़नेस इंप्रूव करे, क्योंकि होम लोन एक ऐसा लोन होता है जिसपे कभी भी डिफ़ॉल्ट नहीं हो सकता। अगर इंसान लोन नहीं भी पे कर रहा, भाग गया, क्या हनुमान जी घर लेके भाग जाएगा साथ में? तो बैंक उसका घर बेच देगा। समझ में आ गया? ये इकोनॉमिक Environment है। टेक्नोलॉजिकल, किसी जमाने में आप यूज़ किया करते थे लैंडलाइन फ़ोन, आज आप क्या यूज़ करते हैं बच्चों? Mobile phone. सेवा में प्रधानाचार्य, now it is children what? Email. समझ में आ गया? पहले नॉर्मल मैसेजिंग होती थी, आजकल क्या चलता है? व्हाट्सएप चलता है। समझ में आ गया? तो ये है टेक्नोलॉजिकल Environment. किसी जमाने में लोग वीडियो कॉल करते थे, आजकल गूगल पे कॉल करते हैं, वो यूज़ करते हैं। एक सबसे पहले चैट वाला क्या आता था भाई? नहीं, गूगल मीट तो बहुत बाद में आया। अरे एक वो ब्लू कलर का होता था, not getting the name. Hike नहीं, हाइक तो नहीं, मैसेंजर बाद में आया, और थोड़ा पीछे जाओ, बीच में आओ, हाइक बाद में आया था। आ, क्या बोलते थे उसको, टेलीग्राम वगैरह बहुत बाद में। अरे उससे कॉल होती थी, इंटरनेट कॉल होती थी। I am not getting the name. वो सबसे पुराना मतलब इंटरनेट कॉलिंग वर्ल्ड में था। Not getting the name exactly, ढूंढिए गूगल पे मिल जाएगा आपको।
Skype.
हाँ, Skype, yes, got it, very good. Intelligent बच्चों को पढ़ाने से यही फायदा होता है, टीचर का ज्ञान भी बढ़ता रहता है। स्काइप आप बोल सकते हैं ये very high profile known oldest internet calling platform है चिल्ड्रन। और आपका जो ये रिलायंस का जियो है चिल्ड्रन, ये भी स्काइप के प्लेटफॉर्म पे ही काम करता है। Got it clear? और जो नॉर्मल एयरटेल का फोर जी है वो काम करता है जीएसएम टेक्नोलॉजी पे। अब सर ये क्या होता है? जैसे जापान में घर लकड़ी के बनाए जाते हैं क्योंकि भूकंप बहुत आता है तो वो सस्टेन कर लेगा शॉक, बट सीमेंटेड वॉल्स उतना शॉक सस्टेन नहीं कर पाएँगे। तो अलग अलग टेक्नोलॉजी हो गई ना, वैसे ही यहाँ पे भी है। एक जीएसएम टेक्नोलॉजी हुआ करती थी और एक हुआ करती थी बच्चों so called CDMA technology, code division multiple access. इस टेक्नोलॉजी को दुनिया में क्वालकॉम ने बनाया था, जो आज स्नैपड्रैगन प्रोसेसर बनाती है। ये शॉर्ट रेंज मोबाइल टेलीफोन ही थी, ये लॉन्ग रेंज मोबाइल टेलीफोन ही थी। इसमें इंटरनेट का यूज कहीं नहीं होता था, इसीलिए महँगा था। वेर जो वोल्टे है चिल्ड्रन, ये एक्चुअली एल टी ही है, लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन टेक्नोलॉजी। जब इसमें बात करने की सहूलियत दे दी गई तो क्या बन गया, ये वोल्टे बन गया, voice over long term evolution. मतलब जीएसएम और सीडीएमए जो है ना, जीएसएम हो गया सीमेंटेड घर की छत, जीएसएम हो गया ब्रिक वाली छत, और वोल्टे हो गया कौन सी छत? लकड़ी वाली, जो सारे शॉक अब्जॉर्ब कर लेगी, इसलिए सस्ता है। समझ गए? तो डिफरेंट टेक्नोलॉजीज आर there. ये भी बोल सकते हैं जीएसएम हो गया देशी घी का खाना, सीडीएमए हो गया रिफाइंड का खाना, और वोल्टे हो गया सरसों के तेल का खाना, जो सबसे कम नुकसान करेगा, सबसे किफायती पड़ेगा। डन चिल्ड्रन? चलिए, तो कंपनीज को पता लग गया लोग काफी मूव ऑन कर रहे हैं इंटरनेट पे। तो मुकेश अंबानी जी ने एक कंपनी को पकड़ा जिसका नाम था बच्चों स्पेक्ट्रम टेक्नोलॉजीज। इस कंपनी के पास इंडिया में लाइसेंस था वोल्टे सर्विसेज का। 9000 करोड़ रुपए इनकी नेटवर्थ थी। मुकेश अंबानी जी ने एक कंपनी बनाई रिलायंस जियो के नाम से। रिलायंस इंडस्ट्रीज का प्रॉफिट रिलायंस जियो में ट्रांसफर किया और वहाँ से छियानवे प्रतिशत इन्वेस्टमेंट कर दिया इस स्पेक्ट्रम कंपनी में। चिल्ड्रन, इनके पास वोल्टे का लाइसेंस तो था बट नेटवर्क सेटअप करने की औकात नहीं थी। मुकेश अंबानी ने कहा कि टेक्नोलॉजी तेरी, दिमाग मेरा। तो इन्होंने 96% शेयर्स इस कंपनी के खरीदे। Got it clear? Majority shares हो गए 51% ज्यादा, और पूरी होल्डिंग कैपेसिटी रिलायंस जियो के पास आ गई। इस तरह से रिलायंस जियो पनपा था बच्चों। समझ में आ गया? गूगल कर लीजिएगा, ऐसा ब्लॉग्स आपको पढ़ने को मिलते रहेंगे। तो सारे के सारे Environment समझ में आ गए बच्चों? चलिए आज की सेवाएँ यहीं समाप्त होती हैं। अगला प्रसारण इसी केंद्र से। लेक्चर अच्छा ना लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, बकवास लगा हो तो कमेंट भी कर दीजिएगा। ओके, चलिए, थैंक यू चिल्ड्रन।